शादी के मंडप में दूल्हे ने एक साथ दो दुल्हनों के साथ की शादी। न्यूज़ 18 के रिपोर्टर लिखते हैं कि क्या आपने कभी ऐसी शादी के बारे में सुना है जहां किसी शादी के मंडप में एक दूल्हे ने दो दुल्हनों के साथ शादी की हो? ऐसी अनोखी शादी का मामला मध्य प्रदेश के बैतूल में पेश आया है। हुआ यूं कि दूल्हे संदीप के घर वालों ने उसके लिए लड़की पसंद की थी, लेकिन संदीप को कोई और लड़की से शादी करना था। इस विवाद को ख़त्म करने के लिए तीनों परिवारों को गांव की पंचायत के पास पहुंचाया गया, जिसमें पंचायत ने फैसला लिया कि अगर दोनों लड़कियां संदीप के साथ रहने के लिए तैयार हैं तो दोनों की शादी एक ही लड़के यानी संदीप से करा दी जाए। इस फैसले पर दोनों लड़कियां राज़ी हो गईं। और ख़ास बात यह कि इस शादी में तीनों गांव के लोग भी शामिल थे। इस खबर से हमें मालूम हुआ कि हम अगर संजीदगी के साथ हर मामला हल करने बैठ जाएं तो हल ज़रूर निकलता है। लेकिन आपको बता दें, इस्लाम ने एक से ज़्यादा औरतों से निकाह की इजाज़त दिया है ताकि समाज में जो औरतें बेवा हैं या तलाकशुदा हैं या कोई भी इज्जतदार हैं, उन सब से निकाह की इजाज़त है ताकि समाज में बेहयाई और बदकारी पर रोक लगाना मुमकिन हो। इसलिए अल्लाह ने सूरह निसा आयत नंबर तीन में बताया है कि जो औरतें तुमको पसंद आएँ उनमें से दो या तीन या चार के साथ निकाह कर लो। अगर तुम्हें डर हो कि इनके साथ इंसाफ ना कर सकोगे तो एक ही औरत से शादी करो। कुरान की इस आयत से इंसाफ की अहमियत का भी अंदाज़ा लगाएं कि इस्लाम ने क्लियर कर दिया कि अगर इंसाफ ना कर पाएँ तो एक पर ही सब्र करें और इंसाफ करते रहें।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।